दोस्तों के के आर ने Replacement Player के तौर पर दुष्मंता चमीरा को अपने टीम में ऑफिशियली शामिल कर लिया। Kolkata Knight Riders, Lucknow Super Giants, Royal Challengers Bangalore समेत कई टीमें ऐसी हैं जिनके कई बड़े प्लेयर्स ऐसे हैं जो इंजरी के चलते बाहर हो गए और उनकी रिप्लेसमेंट में टीमों ने कई प्लेयर्स को अपने स्क्वाड में शामिल किया। तो ऐसे में कौन कौन से वो पांच बड़े प्लेयर्स किस टीम के हैं और उनकी जगह किस प्लेयर को Replacement Player के तौर पर टीमों ने शामिल किया है, इस वीडियो में आपको वन बाय वन करके सभी जानकारी जो है मिलने वाली। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों IPL से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली जो टीम है Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight के बेहतरीन फास्ट बॉलर जो कि एडजी एटकिंसन वो IPL दो हज़ार चौबीस से ऑफिशियली बाहर हो चुके हैं और उनकी Replacement Player के तौर पर दुष्मंता चमीरा को के के आर ने अपनी टीम में शामिल कर लिया, इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो हो चुका है। दुष्मंता चमीरा IPL दो हज़ार चौबीस में कोलकाता नाइट के लिए खेलने वाले और इससे पहले Royal Challenger Bangalore, Lucknow Super Giants के लिए खेल चुके हैं और श्रीलंका के बेहतरीन फास्ट बॉलर हैं। अब IPL दो हज़ार चौबीस में के के आर के लिए खेलने वाले हैं। जबकि दूसरे बड़े प्लेयर्स है लखनऊ सुपर जायंट्स के Mark Wood. Lucknow Super Giants के मार्क वुड IPL दो हज़ार चौबीस से ऑफिशियली बाहर हो चुके हैं और उनकी रिप्लेसमेंट में शमर जोसेफ को अपने टीम में लखनऊ सुपर जायंट्स ने शामिल किया। शमर जोसेफ जो कि मार्क वुड की रिप्लेसमेंट बने, मार्क वुड IPL दो हज़ार चौबीस से बाहर हुए तो Replacement Player के तौर पर शमर जोसेफ को लखनऊ सुपर जायंट्स ने अपनी टीम में ऑफिशियली शामिल कर लिया। शमर जोसेफ IPL दो हज़ार चौबीस में लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए खेलने वाले। जबकि तीसरे जो प्लेयर हैं चेन्नई सुपर किंग के मुस्तफिजुर रहमान। मुस्तफिजुर रहमान बी पी एल का प्रैक्टिस करते हुए काफी ज्यादा इंजर्ड हो चुके हैं। IPL दो हज़ार चौबीस से पहले उनकी रिकवरी नहीं हो पाती तो IPL दो हज़ार चौबीस से बाहर हो जाएंगे और उनकी जगह जो है डेनियल सैम्स को चेन्नई सुपर किंग अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। डेनियल सैम्स एक बेहतरीन ऑलराउंडर है और जितनी बेहतरीन उनकी बॉलिंग है तो उतनी बेहतरीन ये बैटिंग भी कर सकते हैं। तो डेनियल सैम्स काफी बेहतरीन चेन्नई सुपर किंग के लिए ऑप्शन बन सकते हैं मुस्तफिजुर रहमान के रिप्लेसमेंट में। चौथे जो प्लेयर हैं रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लॉकी फर्ग्यूसन। लॉकी फर्ग्यूसन को IPL दो हज़ार चौबीस के ऑक्शन में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने अपने टीम में शामिल किया था। लॉकी फर्ग्यूसन IPL में कई टीमों के लिए खेल चुके हैं और IPL दो हज़ार चौबीस में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने उन्हें अपनी टीम में शामिल किया था, लेकिन IPL दो हज़ार चौबीस स्टार्ट होने से पहले इंजर्ड हो चुके हैं और अपनी इंजरी अगर रिकवरी नहीं कर पाते तो IPL दो हज़ार चौबीस से बाहर हो जाएंगे और उनकी Replacement Player के तौर पर रॉयल चैलेंजर बेंगलोर जो है जेसन होल्डर को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। जेसन होल्डर जो कि लॉकी फर्ग्यूसन replacement IPL दो हज़ार चौबीस में बन सकते हैं। वहीं पांचवें जो प्लेयर है मुंबई इंडियंस के सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव की इंजरी अब तक रिकवरी नहीं हो पाई है। अगर IPL दो हज़ार चौबीस से पहले उनकी इंजरी रिकवरी नहीं हो पाती तो IPL दो हज़ार चौबीस के कुछ मैचेस नहीं खेल पाएंगे और उनकी रिप्लेसमेंट मुंबई इंडियंस जो है सरफराज खान को अपनी टीम में शामिल कर सकती है। सरफराज खान सूर्य कुमार यादव की रिप्लेसमेंट IPL दो हज़ार चौबीस में बन सकते हैं। मुंबई इंडियंस के लिए काफी बेहतरीन ऑप्शन है सरफराज खान। हाल फिलहाल में उनका जबरदस्त प्रदर्शन भी हो रहा है। तो दोस्तों ये रहो पांच बड़े प्लेयर, तो आपको इनमें से कौन सा सबसे बेहतरीन रिप्लेसमेंट लगा कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं।
वहीं क्या।
के के आर ने दुष्मंता चमीरा को अपनी टीम में शामिल करके बेहतर किया, कमेंट करके आप हमें ये भी बता सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.